बॉलीवुड की चकाचौंद की दुनिया में ये कहावत चरितार्थ होती दिखाई नहीं देती। रात होते ही बॉलीवुड की पार्टीज में सितारे नशे में डोलते नजर आते हैं। कुछ सेलेब्स ने तो इस गलत आदत से खुद को दूर रखा है लेकिन कुछ फिल्मी सितारे पीने के बहुत शौकीन है और इस शौक ने उन्हें अलकोहल एडिक बना दिया है। अगर बात करें तो बॉलीवुड के किंग खान भी पीने में सब के गुरू हैं। कुछ वक्त पहले वांखेरे स्टेडियम में उनके द्वारा की गई बदसलुकी इसका ओदाहरन है। कोलकाता नाइट्राइडर्स टीम के सहमालिक शाहरुक खान ने नशे की हालत में वांखेरे स्टेडियम में मुंबई क्रिकेट संग एमसी एक के अधिकारियों के साथ बदसलुकी की थी। वह रात की पार्टी में पीने से खुद को रोक नहीं पाते। सल्मान शराब पीने के बाद कैसे दुखते हैं, तस्वीरों में देखकर आप अंधाजा लगा सकते हैं। खबर तो यहां तक आई थी कि शाहरुक के साथ हुए जगड़े की वजह उनका नशे में धुत होना था। वी टाउन में ये चर्चा जोरों पर खीकी सल्मान ने नशे में एश्वर्या राय के साथ मार पीट की थी। संजय बॉलिवुड के सबसे ज़्यादा नशा करने वाले एक्ट हैं। जब वह पीना शुरू करते हैं तो उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता। संजु बाबा पर जब शराब का नशा चड़ता है तो उन्हें संभालना मुश्किल हो जाता है। वहीं इस मामले में मलाइका अरोडा भी पीछे नहीं हैं। डिजाइना मनीश मलहुतरा के बर्टे पार्टी पर मलाइका ने इतनी ज्यादा शराब भी ली थी कि जब सोनम कपूर ने उनकी मदद करनी चाही तो उन्होंने सोनम को जोर का धक्का मार दिया। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेयर कीजिए। ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यूँ।